नमस्कार, UFT News 24 में आपका स्वागत है, रुख करते हैं खास खबर पर कुशी नगर के हेतिमपोर में भारतिय वायू सेना का जैगवार लड़ा को विमान हुआ क्रैश पालेट ने पैरशूर्ट से कूट कर बचाई अपनी जान कुशी नगर जिले के हेतिमपोर में भारतिय वायू सेना का जैगवार लड़ा को विमान क्रैश हो गया क्रैश होने के बाद जमीन पर आते ही विमान में आग लग गई फाइटर प्लेन एक खेट में गिरा जिसके बाद उसमें आग लगी इस हाथसे में पाइलिट ने पैरशूट से कूद कर अपनी जान बचाई तेज हवाओ के साथ आग ने चंद मिन्टों में ही विमान को खाक में बदल दिया सिंगल सीटर विमान का पाइलिट पैरशूट की मदद से कूदने में सफल रहा सुबा गोरकपूर वायू सेना स्टेशन से उडान भरने के बाद भारतिय वायू सेना का जैगवार लड़ा कुविमान कुशी नगर में हेतिमपूर इलाके में दुरगटना ग्रस्त हो गया इस हादसे में पाइलिट पैरशूट की मदद से सुरक्षित नीचे उतर गया वायू सेना की ओर से कोड ऑफ इंक्वाइरी का आदेश जारी किया गया हादसे के बाद वायू सेना की ओर से सर्च ओपरेशन शुरू कर दिया गया है इस ओपरेशन में दो हेलिकॉप्टरों को लगाया गया है इससे पहले पिछले साल 20 मार्च 2018 को भी एक वायू सेना का लड़ाकु विमान हाथसे का शिकार हो गया था इस हाथसे में पाइलेट अरविंद कुमार ने विमान में आई गडबडी को देख पहले उसका रुक नदी की ओर कर दिया उसके बाद पैरशूट लेकर छलांग लगा दी इसके बाद पाइलेट सुन रेखा नदी के बालू में गिर गय थी जिससे उन्हें चोट आई थी बताया जा रहा है कि ये विमान ट्रेनिंग के दोरान रूटीन उडान भर रहा था लेकिन उडान भरने के 10-15 मिनट के अंदर ही दुरगटना ग्रस्त हो गया गौर तलब है कि वायू सेना में जैगवार काफी खास किस्म का लडाकु विमान है लडाकु विमान जैगवार की मदद से आसानी से दुश्मन के कैम, एयर बेस और वार्श शिप को निशाना बनाया जा सकता है जैगवार की खासियत ये है कि वे कम उचाई पर उडान भर कर भी दुश्मन की नाक में दम कर सकता है कुशी नगर से शाहिद खान के साथ सर्वर वार्शी की रिपोर्ट इस खबर पे इतना ही, UFT News 24 के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद